किसी गाव में एक बुरा आदमी रहता था, वो दुनिया के सबसे दुर्भाग्यशाली लोगों में से एक थे, पूरा गाव उससे परेशान था, वो हमेशा उदास रहता था, वो लगातार शिकायत करता था और हमेशा बुरे मूर में रहता था, उम्र बढ़ने के साथ उसके शब्दोर जहरीले होते जा रहे थे, लोग उससे बचते थे, क्योंकि उसकी शक्ल देखते ही खुद का मूर भी खराब हो जाता था, लेकिन एक दिन, जब वो 80 साल का हो गया, तो एक अविश्वस में अब बात हुई, लोगों को ये सुनने में आया कि, बूरा आदमी आज खुश है, वो किसी भी चीज के बारे में शिकायत नहीं कर रहा है, मुस्करा रहा है, और यहां तक की उसका चेहरा भी चमक रहा है, पूरा गाव एकठा हो गया, सभी इस बदलाव के पीछे के कारण को जानने के इच्छुक थे, ग्रामीमों ने बूरे आदमी से पूछा, बाबा आपको ये क्या हो गया, आप में इतना बदलाव कैसे आया, बूरा आदमी बोला, कुछ खास नहीं, 80 साल तक मैं हर चीज को ठीक करने में लगा रहा, हर वक्ष खुशी भूनने के पीछे भाग रहा था, लेकिन ये बेकार था, और फिर मैंने खुशी के बिना जीने का फैसला किया और वर्तमान जीवन का आनंद लेना शुरू किया है, इसलिए मैं अब खुश मूँ, कहानी की शिक्षा, खुशी का पीछा मत करो, अपने वर्तमान जीवन का आनंद लो,